जवलपुर में चोरों के होसले इतने बुलंद हैं कि अब वे चोरी के वारदात के साथ हमला भी करने लगे हैं ऐसी है घटना संजीवनी रगर्थाना शेत में हुई है जहां एक दुकान में दो चोर आटो लेकर टायर चोरी करने गए पहले तो उन्होंने दुकान की कुंडी बहर से लगा दी और फिर टायर उठा कर आटो में रखने का प्रयास करने लगे चोरों की है करतू सीसी टीवी कैमरे में रिकार्ड भी हो गई इसी बीच दुकान मालिक की नीन खुलिया और उसने दरवाजे की कुंडी तोड़ी और बाहर निकला लेकिन दोनों चोरों ने उस पर हमला कर दिया दुकान मालिक के शोर मचाने पर वहां ट्रक ड्राइवर उसकी मदद को आए जिसके बाद दोनों चोर अपना आटो छोड़ कर भाग गए दुकान मालिक फिरोज ने मामले के शिकायत धनवंतरी नगर पुलिस चौकी में की है उसका आरोप है कि पुलिस ने मामले में कड़ी कारवाही नहीं की बलकि रस्म अदाइगी की है लगे ताला तोरने लगे टार की जो चैन लगी रहती है उसकी उसका वाद मैंने अंदर से जटका उमार करके बाहर निकल के आया तो हमारे उपर हमला बोलने लगे दोनों रहट उड़िए कह यहात में पता है प्रश्राइब या उसके साथ में फिर हम लोग डरीवर कंटेक्टर से मदद मांगने लगे फिर लोग उठा तो फिर उन लोगों ने भागा यहां से और उटो को लंबर क्या था वो पता नहीं चला उटो तो बात में पता चला कि यहां पर खरी है अगहां तो पहली बार की इ लोग आँ तो फिर एफाई आर लिखा वाले कॉन्प परकांते नहीं अब ही वेठी रहे साथ में हैं सबसे पहले मैंने फोन किया रहा सो लंबर में डायल किया रहा फिर सब लंबर से फोन आया फोन की जाए पिर चवक्य में गया है इसके पहले भी पुलिस को सगाट की थी? पहले हमारे साथ एक बार पहले भी सिकायथ हुआ रहा ओटो ले करके उनको पईसाविसा ले करके छोड़ दिया गया फिर यह घटना खटी रात में सारे तीन चार वजे के आसपास में नहीं पुलिस है भी नहीं की सोल अमर भी लगा है तो नहीं आए वो पुले याकर कथाने में रीपोर्ट लिखा औ पर फोन आये वहां से आओ धनवंति नगर में फिर वहां गया तो वहां सो बले जहिए नहीं चले जाओ तो मारा रीपोर्ट लिखा गया नैंकर कुछ दिया रिपोर्ट लिखा गया अम मीरा नाम महमेत शिरोडर जो रौट वाइस आस